Good morning students. Today we will do present perfect tense. Present perfect tense की आइडेंटिफिकेशन क्या होती है बच्चों? इसमें वाक्य की जो क्रिया होती है उसके अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, आ है, ए है, ई है। जैसे आ है, ए है, ई है, ये कैसे? जैसे लिया है, दिया है आदि आए तो वो क्या होता है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है। अब क्या सारे ही वाक्य जिनके अंत में ये आता है वे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है बच्चों? नहीं बच्चों, क्योंकि और क्या जरूरी है इसमें, अगर उस वाक्य में पास्ट टाइम गिवन है, पास्ट टाइम दिया हुआ है, तो वह वाक्य कौन सा वाक्य होगा? सिंपल पास्ट होगा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस होगा। चाहे उसके अंत में चुका है, चुकी है, चुके है, आ है, ए है, ई है, ही क्यों ना हो। जैसे मैंने, मैंने 1980 में मैट्रिक पास की, की है, तो इस वाक्य में बच्चों क्या है? की, की में क्या है? ई, तो ये क्या हो गया? इसके अंत में क्या हो गया? ई है। तो यह वाक्य देखने से तो क्या लगेगा हमें? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लगेगा, लेकिन बच्चों इसमें क्या है? टाइम गिवन है, और टाइम भी कौन सा गिवन है? पास्ट का। तो पास्ट का टाइम अगर गिवन है तो वह सेंटेंस सिंपल पास्ट होगा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस होगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस नहीं होगा। लेकिन अगर हम इसी वाक्य को ऐसे बोलें कि मैंने, मैंने मैट्रिक पास की हुई है, तो तब यह वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होगा। अगर 1980 इसमें गिवन है तो उसको हम बनाएंगे पास्ट इंडेफिनिट टेंस से। कैसे? I passed matric in 1980। अगर इसमें पास्ट का टाइम नहीं दिया हुआ है तो इसको हम कैसे बनाएंगे कि मैंने मैट्रिक पास की हुई है, तो इसको हम बनाएंगे I have passed matric. अब इसके लिए फॉर्मेशन क्या रहती है बच्चों? अगर हमने पहचान कर ली, आइडेंटिफाई कर लिया कि ये वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, तो इसके लिए हम इसकी फॉर्मेशन कैसे करेंगे? तो जो अफर्मेटिव सेंटेंसेज होते हैं उनकी जो सेंटेंस फॉर्मेशन रहती है वह है सबसे पहले हम
सब्जेक्ट को रखेंगे प्लस।
जो हेल्पिंग वर्ब रखते हैं वो होगी हमारी हैज या हैव. अब हैज किसके साथ आता है बच्चों? ही, she, it और सिंगुलर नाउन के साथ हम हैज को यूज करते हैं और जो हमारे प्लूरल प्रोनाउन है जैसे आई, वी, दे, यू और प्लूरल नाउन के साथ हम हैव का यूज करते हैं। उसके बाद हम रखेंगे प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो ये हमारी सेंटेंस फॉर्मेशन रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, हम खाना खा चुके हैं। अब इसमें हमारा सब्जेक्ट कौन है, काम करने वाला कौन है? वी, हम। तो इसके लिए हम वी रखेंगे और वी के बाद जो हमारी हेल्पिंग वर्ब आएगी वो आएगी have. We have. अब हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब है हमारा खाना खाना, तो वो होगी ईट, एट, ईटन। तो ये आ जाएगी eaten. We have eaten the food. We have eaten the food. Negative sentences में हमारी जो सेंटेंस फॉर्मेशन रहती है वो रहती है सब्जेक्ट प्लस हैज नॉट या फिर हैव नॉट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो अगर हम लेते हैं कि हम खाना नहीं खा चुके हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा बच्चों? We have not eaten the food. जो हमारी हेल्पिंग वर्ब हैव है उसके साथ हम नोट का यूज कर देते हैं। अब है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज में हमारी जो सेंटेंस फॉर्मेशन रहती है वह रहती है दो प्रकार से। तो जो फर्स्ट टाइप है उसमें हम जो हमारी हेल्पिंग वर्ब हैज या हैव है उसको सबसे पहले रखते हैं, प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में प्लस ऑब्जेक्ट रखते हैं। लेकिन जो दूसरी टाइप है हमारी इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज की, उसमें हम डब्ल्यू एच फैमिली को सबसे आगे रखते हैं, प्लस हैज या हैव को रखते हैं, प्लस सब्जेक्ट और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। बच्चों ये मैं पहले भी आपके जो बाकी टेंस करवाए हैं उनमें मैं बता चुकी हूँ, जो हेल्पिंग वर्ब होती है वह इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज में कहाँ पर बिगिनिंग में आती है और कहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली से हमारा सेंटेंस बिगिन होता है। तो जब हमारा आंसर हाँ या ना में हो, जब हमारा जवाब हाँ या ना में आ जाए तो तब हम हेल्पिंग वर्ब से उसको स्टार्ट करते हैं। लेकिन जब हम किसी भी प्रश्न का उत्तर हाँ या ना में नहीं दे पाते हैं तो उसके लिए हमें डब्ल्यू एच फैमिली से सेंटेंस को बिगिन करना होता है। तो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल हमने दो सेंटेंसेज लिए हुए हैं। तो पहला है, क्या तुम खाना खा चुके हो?
इसका जवाब हम हाँ या ना में दे सकते हैं कि हाँ मैं खाना खा चुका हूँ या नहीं मैं खाना नहीं खा चुका हूँ। तो इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब से इसकी बिगनिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे हम सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है हमारा यू, तो यू के साथ हम हैव का यूज करते हैं, तो यहाँ आ जाएगा हमारा have. Have you eaten the food. अब अगर हो तुम क्या खा चुके हो, तो इसका जवाब बच्चों हम हाँ या ना में नहीं दे सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्वेश्चन वर्ड का यूज करना होगा सबसे पहले। तो क्वेश्चन वर्ड कौन सा आएगा यहाँ पर, क्या। तो क्या के लिए क्या होगा, व्हाट। अब इसमें हम देखेंगे व्हाट के बाद कि हमारा हेल्पिंग वर्ब है जाएगा या हैव. तो इसके लिए हमें सब्जेक्ट देखना होगा। सब्जेक्ट है हमारा यू, तो यू के साथ हम यूज करते हैं हैव को, तो यहाँ आ जाएगा have. What have you eaten. अब कुछ सेंटेंसेज बच्चों क्या होते हैं, इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंसेज होते हैं। उसमें सब्जेक्ट के बाद नोट को हम प्लस करते हैं दोनों ही टाइप में। एग्जाम्पल से देखते हैं कि कैसे हमें नोट को यूज करना है। तो जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है, क्या तुम खाना नहीं खा चुके हो, तो ये बन जाएगा have you not eaten the food. तो ये हमारा क्या है, इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव है। इस, इसमें हमें सब्जेक्ट के बाद नोट रखना होगा। नेक्स्ट है, तुमने खाना क्यों नहीं खाया है, तो ये भी हमारा इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव है। तो इसमें हम क्वेश्चन वर्ड को यूज करेंगे और क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या है, वाई है। तो ये बन जाएगा हमारा why have you not eaten the food, तुमने खाना क्यों नहीं खाया है। अब हम एक्सरसाइज करेंगे जिससे हमें अच्छे से समझ में आ जाए। तो फर्स्ट होगा हमारा, वे नदी में तैर चुके हैं। तो सबसे पहले तो हम आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है और फिर देखेंगे कि क्या ये अफर्मेटिव है या फिर नेगेटिव है या फिर इंटेरोगेटिव है। तो बच्चों ये हम देख रहे हैं कि ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। इसके लिए सबसे पहले हम किसको रखेंगे, सब्जेक्ट को रखेंगे। सब्जेक्ट है हमारा दे, और दे के साथ जो हेल्पिंग वर्ब आती है हमारी वो आती है have. They have swum, verb की थर्ड फॉर्म। तैरना की क्या होगी, swim in the river. They have swum in the river. तो ये बन जाएगा हमारा। सेकंड है हमने खाना खाया है, ये भी हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो इसमें भी हम सबसे पहले सब्जेक्ट को रखेंगे वी, और उसके बाद helping verb have, we have eaten the food.
नेक्स्ट है थ्री, उसके चाचा खेत में गए हैं। अब यहाँ पर क्या है बच्चों? उसके चाचा, तो उसके चाचा के लिए क्या आ जाएगा? His uncle. अगर हमारा नाउन साथ आया है प्रोनाउन के, तो उसमें हम पोजेसिव केस को रखते हैं। तो ही का पोजेसिव केस क्या है? हिज है। अगर लड़की के लिए यूज करते हैं तो वो क्या हो जाएगा? उसके लिए हर आ जाएगा। हर अंकल या his uncle हम यहाँ पर रख सकते हैं। तो हम रखेंगे his uncle has, uncle के लिए क्या आएगा? हैज आएगा। His uncle has gone to the farm. Fourth, मेरी माँ ने खाना नहीं बनाया है। तो यहाँ पर मेरी माँ है बच्चों, तो मेरी माँ के लिए क्या आ जाएगा? My mother has not cooked the food. यहाँ कुक की जगह पर हम प्रिपेयर भी कर सकते हैं, प्रिपेयर्ड। फिफ्थ, क्या उन्होंने नाटक में प्रतिभागिता की है? तो ये हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंस है बच्चों। इसके लिए हमें क्या देखना होगा, हाँ या ना में जवाब आ रहा है या नहीं। यहाँ पर जवाब हाँ या ना में दे सकते हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा बच्चों, हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस को बिगिन करना होगा, स्टार्ट करना होगा। तो यहाँ पर क्या है हमारा सब्जेक्ट, उन्होंने। तो उन्होंने के लिए क्या जाएगा, दे, और दे के साथ हमें हैव का यूज करना है। तो ये हो जाएगा हमारा have they participated in the play. Sixth है, तुमने ताजमहल क्यों देखा है? तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है क्यों, तो क्यों के लिए क्या आ जाएगा, वाई। अब यहाँ पर सब्जेक्ट है तुमने, तो तुम के साथ क्या लगता है, have. Why have you, देखने के लिए seen, why have you seen the Taj Mahal. Seventh, उसने ताजमहल कितनी बार देखा है? तो कितनी बार के लिए क्या आ जाएगा बच्चों, हाउ मैनी टाइम्स। फिर हम देखेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है उसने, तो उसने के लिए ही या शी, तो उसके लिए हम हैज का यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब का। तो अब रखेंगे हेल्पिंग वर्ब को, how many times has he seen the Taj Mahal. अब आता है एट्थ, वे पौधों को पानी दे चुके हैं। तो ये हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस है, they have watered the plants. पानी देना की क्या होती है बच्चों, वाटर होता है, तो इसमें थर्ड फॉर्म हो जाएगी watered, they have watered the plants.
नाइन्थ, वे स्कूल कैसे गए हैं? कैसे के लिए क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या आ जाएगा? हाउ. और हमारा जो सब्जेक्ट है दे है, तो दे के लिए हम हैव का यूज करेंगे, तो हाउ के बाद आ जाएगा हमारा have. How have they gone to the school. Tenth, क्या रेलगाड़ी अभी तक नहीं पहुंची है? तो ये हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इसमें हम हेल्पिंग वर्ब को सबसे पहले रखेंगे। तो हेल्पिंग वर्ब है यहाँ पर हमारी हैज। हैज the train, ये है हमारा इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव, तो इसमें हम has the train not yet reached या फिर अराइव्ड भी हम यहाँ पर कर सकते हैं बच्चों। Has the train not yet arrived. तो उम्मीद है बच्चों आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस अच्छे से समझ में आया होगा और अब आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है। Thanks.